सिक्स टेंजा ठीक है, अब सिक्स के फैक्टर बनाने हैं, यहाँ पर टू आ गया तो सिक्स का टेबल आपने टू को डिवाइड करना है सिक्स से, आपके पास आंसर क्या आएगा? थ्री आंसर आएगा, ठीक है, क्योंकि टू थ्री जा सिक्स होते हैं। या तो आप टू का टेबल सिक्स तक पढ़े, जो आंसर आएगा वो आपने लिख देना है, ठीक है, और ये ध्यान रखना है कि इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन क्या आएगा आपका सिक्स। अब ये टेन है, टेन को तोड़ो आप, फाइव है दिया हुआ, फाइव का टेबल पढ़ो टेन तक, तो फाइव टू जा कितने होते हैं, टेन होते हैं। सेम ऐसे एक अलग अलग दिया है ये। अब सिक्सटी को ऐसे ब्रेक कर दिया, यहाँ थर्टी है तो यहाँ पर क्या आएगा, थर्टी टू जा, क्योंकि थर्टी को जब हम सिक्सटी से डिवाइड करेंगे तो आपके पास क्या आएगा, टू। अब थर्टी के फिर से कर दिए तो टेन थ्री जा थर्टी। ओके, अब टेन को करो, टेन के फैक्टर बनते हैं टू फाइव जा टेन। ऐसे ही आपका जो है वो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर। इसमें आपने ग्रेटेस्ट फोर डिजिट और एक्सप्रेस करना है प्राइम फैक्टर में। तो फोर डिजिट क्या आती है आपके पास, सभी को पता है ग्रेटेस्ट। ग्रेटेस्ट में हम नाइन से स्टार्ट करते हैं फोर डिजिट, यानी कि one two three four, four times आपने क्या लेना है, नाइन लेना है। अब इसके लिए आपके पास क्या है कि लास्ट में नाइन है तो टू, ये आपके लिए एक नई चीज है जो प्राइम फैक्टराइजेशन कहते हैं। प्राइम मीन्स होता है प्राइम नंबर से हमने फैक्टराइज करना है। ओके, प्राइम नंबर्स आपको पता है टू आता है, थ्री, फाइव, सेवन, इलेवन, तो ये आपके प्राइम नंबर है। जब आप फैक्टराइजेशन करते हैं तो प्राइम नंबर से ही करनी है, अगर प्राइम नंबर से नहीं कर रहे हैं तब आपको ये प्राइम फैक्टराइजेशन जो है वो आपकी नहीं होगी। जैसे आपके पास स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या है, हम देख रहे हैं क्वेश्चंस में कि क्वेश्चंस में आपके पास है नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड आपके पास क्या है नाइन्टी नाइन दिया हुआ है। अब आपको पता है लास्ट का नंबर इवन नहीं है, ठीक है, तो लास्ट का नंबर अगर आपका इवन नहीं है तो आप ये टू से नहीं जाएगा। अब थ्री से करें, इसके लिए क्या है, थ्री का टेबल पढ़ना है आपने, इसके साथ डिवाइड करना है। जैसे यहाँ पर मैं सिंपल इसमें कर देती हूँ, जैसे जिनको डायरेक्ट नहीं आता है वो ऐसे भी कर सकते हैं।